अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर Bengaluru Ke Town Hall में एक सभा को संबोधित करते हुए हिजाब प्रतिबंध से प्रभावित छात्रा आलिया अजदी ने कहा कि सरकार द्वारा मुस्लिम लड़कियों को कपड़े इस्तेमाल करने के बहाने बनाने की साजिश रची जा रही है, शिक्षा से दूर। उन्होंने कहा कि आज स्कूलों और कॉलेजों में मुस्लिम लड़कियों को हिजाब पहनने से रोकने के प्रयास किए जा रहे हैं, जबकि आने वाले दिनों में यह यह भी संभव है कि अन्य जगहों पर भी इसी तरह के नियम बनाए जाएं और अन्य जगहों पर भी हिजाब पर प्रतिबंध लगाया जाए। कहा कि महिलाओं को क्या पहनना चाहिए और क्या नहीं।